इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं भगवान नेमिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, सुस दिगंबर जैन मंदिर समिति, अंतर्गत जैन संघ पुणे, जेएसपी, ज्ञानोदय जैन सोसाइटी के सामने भगवान नेमिनाथ चौक, सुसगांव, पुणे।
देवादिदेव एक हजार आठ श्री मुनिसुव्रतनाथ भगवान की, गुरुनाम गुरु आचार्य भगवान श्री ज्ञान सागर जी महाराज की, संत शिरोमणि आचार्य भगवान गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज की। अपने जीवन को व्यवस्थित बनाने के लिए थोड़ा सा हमें चिंतन करना चाहिए। जो श्लोक लेकर के चल रहे थे, को अहम कीदृग्गुणः क्वत्य किम प्राप्य किम निमित्त कः इत्युह प्रत्ययं नो चेदस्थाने नीतिर्मतिर्भवेत्। पहला प्रश्न जीवन का, को अहम, मैं कौन हूँ। जब हम अपने आप को पहचान लेते हैं, हम अपनी क्षमता को परख लेते हैं, मेरा पोटेंशियल क्या है यह समझ लेते हैं, उसके बाद अगली स्टेप आती है, आखिर मेरी क्वालिटीज़ क्या-क्या हैं, मेरे गुण कौन-कौन से हैं। कई बार ऐसा भी होता है हम अपनी क्षमता को पहचान करके भी वो अचीव नहीं कर पाते जो चाहते हैं। बहुतों के साथ ऐसा होता है, समझ लेता है कि मेरा पोटेंशियल तो बहुत है, लेकिन वहाँ तक वह नहीं पहुँच पाता है। उसके पीछे कौन से कारण होते हैं, आज थोड़ा उनके बारे में अपन समझने की कोशिश करते हैं। जो दूसरा प्रश्न उठाया गया है इसमें, मेरे भीतर क्या-क्या है ऐसा, कौन-कौन से गुण हैं, एक यह एनालिसिस हमेशा होना चाहिए। आचार्य भगवान ने एक दोहा लिखा है, बड़ा अच्छा दोहा है। जब उस दोहे को अपन सोचते हैं तो व्यक्ति और कहीं नहीं, अपनी ही ओर लौट करके आता है। क्या था, क्या हूँ, क्या बनूं, रे मन अब तो सोच, वरना मरना वरण कर बार बार अफसोस। सेल्फ रिफ्लेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन इसी से आता है। मैं क्या था, वर्तमान में मैं क्या हूँ, भविष्य में मुझे क्या होना है, क्या बनना है। रे मन अब तो सोच। बार बार यह व्यक्ति को सोचना चाहिए। और जो व्यक्ति यह नहीं सोचता है उसे लाइफ के एंड में सिवाय रिग्रेट के कुछ नहीं हासिल होता है, सिवाय पछतावा के। एक अफसोस उसके भीतर रह ही जाता है। और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें अपने लाइफ में बहुत से रिग्रेट्स होंगे, हम, हम यह नहीं कर पाए, सोचा तो था कि लाइफ में भविष्य में हम यह करेंगे। जब इस दुनिया को छोड़ते हैं तो छोड़ते समय व्यक्ति चिंतन करता है, रियलाइज करता है, अपने फ्लैशबैक में जाता है। उस समय वो महसूस करता है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो मैंने सोचा था करूँगा कभी ना कभी, लेकिन नहीं कर पाया। कई लोगों के कई रिग्रेट्स होंगे। ऐसा नहीं है जीवन के अंत में ही वो पहचानता है। जैसे जैसे वो आगे बढ़ते चले जाता है, एक फेज निकलते चले जाता है, वैसे वैसे वो महसूस करने लगता है, काश उस समय ये कर लिया होता, मौका मैं चूक गया। हम्म। यही बात आचार्य भगवान कह रहे हैं, क्या था, क्या हूं, क्या बनूं, मेरा अतीत कैसा था, पास्ट कैसा था।
क्या हम अपने पास्ट के बारे में सोचते हैं? कितने लोग अपने पास्ट के बारे में सोचते हैं? कहा तो यही जाता है व्यक्ति को हमेशा वर्तमान में रहना चाहिए, है ना? हमेशा प्रेजेंट में ही जीना चाहिए। जो व्यक्ति पास्ट और फ्यूचर में जीता है वो अपने वर्तमान को खो देता है, उसे जीवन में कुछ नहीं मिलता है। यदि हम जिस हैप्पीनेस की तलाश कर रहे हैं, जिस आनंद की तलाश कर रहे हैं, वो हैप्पीनेस तो हमें वर्तमान में ही मिलेगा। एट दैट मोमेंट, जो इस मोमेंट को छोड़ देगा वो कुछ भी नहीं पाएगा। ऐसे ही कहा जाता है, नहीं कहा जाता। लेकिन आचार्य भगवान यहाँ कह रहे हैं नहीं, हमें यह भी सोचना है कि हम क्या थे। अपने अतीत की ओर झांक करके देखना चाहिए। देखना चाहिए कि नहीं चाहिए? यदि हम अतीत की ओर लौट करके चले जाएंगे तो हमारा वर्तमान हाथ से फिसल जाएगा, नहीं फिसल जाएगा। यदि हम भविष्य की कल्पनाएं करने लगेंगे, भविष्य के बारे में ज़्यादा प्लानिंग करने लगेंगे, तो भी हमारा प्रेजेंट नहीं रहेगा। तो क्या फ्यूचर प्लानिंग होना चाहिए? प्लानिंग तो होना चाहिए। क्या अतीत को देखना चाहिए? नहीं देखना चाहिए? नहीं, तीनों ही इक्विवेलेंट होते हैं। जब तक हम अतीत की ओर झांक करके नहीं देखेंगे, हम वर्तमान में सुधार भी नहीं कर सकते। वर्तमान को अच्छा बनाने के लिए व्यक्ति के लिए आवश्यक है कि वह अपनी हिस्ट्री को देखे। हिस्ट्री से हमें बहुत बड़ी शिक्षाएं मिलती हैं। इतिहास को जब हम पलटते हैं, इतिहास के पन्नों को जब हम देखते हैं, उन लोगों के जीवन चरित्र को देखते हैं जिन्होंने जीवन जिया, लेकिन कहाँ कहाँ वे गलती कर गए, उनकी उन, उन गलतियों से बहुत बड़ा लेसन मिलता है। ठीक है, दूसरों की लाइफ स्टोरी के बारे में आप सोचते हो, पढ़ते हो, कभी अपने जीवन के बारे में भी सोचा करो, पढ़ा करो। कितने लोग अपना एनालाइज करते हैं, अपने आप को देखते हैं, परखते हैं, हमने अतीत में क्या-क्या गलतियां कर दी, किन-किन क्षणों में हमसे मिस्टेक्स हो गई, हम वे कार्य कर गए जो नहीं करना चाहिए था। रिग्रेट के लिए नहीं कह रहे, पछताने के लिए नहीं कह रहे, सुधार के लिए। क्योंकि हमारा भविष्य उसी पर आधारित रहेगा। अवश्य सोचना ही चाहिए कि हम कैसे जिए। अभी तक की जो जिंदगी हमने जी ली है, अभी तक का समय जो हम व्यतीत कर चुके हैं, जो हमारे हाथ से जा चुका है, निकल चुका है, नो डाउट अभी कल लौट करके कभी नहीं आएगा वो। जो जा चुका है वो आ नहीं सकता, हम भी मानते हैं जो जा चुका है, लेकिन जो हो चुका है उसे तो हमें देखना ही चाहिए कि नहीं। हमने क्या-क्या किया अतीत में। तो व्यक्ति को अवश्य चिंतन करना चाहिए। पहली सीढ़ी है मैं क्या था, कैसा था मैं, क्या-क्या मैंने किया, किन-किन परिस्थितियों में किया, क्यों किया, जो मैंने किया सही किया अथवा नहीं किया, क्या उसके अलावा कोई और रास्ता था कि नहीं था, कि जो मैंने रास्ते को चुना, जिस रास्ते पर मैं चला वही सही था, कि उसके अलावा और भी ऑप्शंस अवेलेबल थे। बिल्कुल, तभी हम इम्प्रूवमेंट अपने भीतर पैदा कर सकते, अन्यथा कभी नहीं हो सकता है। जैन शास्त्रों में एक बात आती है, एक प्रतिक्रमण की बात आती है, एक प्रत्याख्यान की बात आती है और एक आलोचना की बात आती है। तीन चीजें आती है उसमें, प्रतिक्रमण, आलोचना और प्रत्याख्यान, तीन वर्ड्स हैं। प्रतिक्रमण क्रमण जो होता है हमारे अतीत का होता है, पास्ट का होता है। जो साधुचर्या होती है, मुनि की चर्या होती है, वो इन तीन को हमेशा साथ में लेकर के चलते हैं और डेली करने के लिए कहा है हम सबके लिए, और दिन में एक बार करने के लिए नहीं कहा है, तीन तीन बार करने को कहा है। जब जब प्रतिक्रमण की बात आती है, प्रतिक्रमण हमें हमें हमारे अतीत में लेकर के जाता है और सबसे अच्छी शुद्धि प्रतिक्रमण से होती है। प्रतिक्रमण हमारे लिए वो पास्ट को और दिखना, दिखलाने वाला होता है। तो आचार्य भगवान कहते हैं इतना ही नहीं, इतना ही पर्याप्त नहीं होगा, प्रतिक्रमण के साथ साथ वर्तमान भी देखना है, जिसे हम आलोचना कहते हैं। वर्तमान में मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं, नहीं करता हूं, नहीं करता हूं। बोले इतना ही सफिशिएंट नहीं है। आलोचना के साथ साथ प्रत्याख्यान की भी आवश्यकता है। प्रत्याख्यान, भविष्य में मैं ऐसा नहीं करूंगा, एक संकल्प, एक दृढ़ता भीतर की, एक नियम। तीनों इंटरलिंक्ड रहते हैं, तीनों कनेक्ट रहते हैं। यदि एक भी कड़ी छूट गई सब कुछ छूट जाएगा। एक भी कड़ी टूट गई तो लिंक चली जाएगी, और लिंक जाने के पश्चात कनेक्शन टूट जाता है, है ना। जिससे आप कनेक्टेड थे अब कनेक्ट नहीं रह पाओगे। ऐसे ही होता है, इंटरनेट में भी तो ये होता है। थोड़ी सी लिंक जाती है तो कनेक्शन टूट जाता है। ये सारी तीनों प्रक्रिया, तीनों प्रोसेस एक दूसरे से इंटरलिंक्ड ही हैं। वर्तमान में जीने के लिए, वर्तमान को अच्छा बनाने के लिए हमें पहले अतीत की ओर आना होगा। जब हम अतीत में आते हैं, इसका अर्थ यह नहीं है कि हम चिंता कर रहे हैं। इस बात को समझना। उसका अर्थ यह नहीं है कि हम रिग्रेट कर रहे हैं, हम अफसोस कर रहे हैं। नहीं, जो व्यक्ति अपने अतीत को सोचता नहीं है उसका वर्तमान भी अच्छा नहीं हो सकता, और जिसका वर्तमान अच्छा नहीं है उसका फ्यूचर भी कभी अच्छा नहीं हो सकता। हम चाहते हैं हमारा फ्यूचर, हमारा भविष्य बहुत अच्छा हो, हर व्यक्ति चाहता है, लेकिन भविष्य की वह इमारत है वर्तमान की प्लिंथ और पास्ट की फाउंडेशन पर डिपेंड करती है। जब भी कोई बिल्डिंग बनती है ना, उसकी फाउंडेशन होती है, फाउंडेशन के पश्चात एक प्लिंथ लेवल आती है, अब प्लिंथ के पश्चात टेरेस होता है, ऊपर वाली स्टेजेस बाद में आती हैं। हमें दिखलाई बिल्डिंग दिख का वो टेरेस नजर आता है, एलिवेशन नजर आता है, लेकिन हमें इसका फाउंडेशन नजर नहीं आता।
प्रेजेंट भी हम देख सकते हैं, प्लिंथ भी हमें नजर आ जाती है, लेकिन ये एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक ही डिपेंडेंट रहती है, आधारित रहती है। जिस बिल्डिंग की फाउंडेशन मजबूत नहीं होगी वो टिक नहीं सकती। हमारा भविष्य न केवल हमारे वर्तमान बल्कि हमारे पास्ट पर भी डिपेंड करता है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं भविष्य की भी चिंता नहीं करना चाहिए, जो व्यतीत हो चुका है, अतीत में जा चुके हैं, उसके बारे में क्या सोचना, हम्म? अब निकल चुका है, नहीं, उसके बारे में भी सोचना बड़ा, बड़ा आवश्यक है। तीनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, हम नहीं कह सकते। हाँ, आप ये कह सकते हो कि पास्ट और फ्यूचर तो दोनों अलग ही अलग हैं, वो कहाँ से कनेक्टेड हैं? कनेक्टेड है कि नहीं है पता। फ्यूचर जो भविष्य में जो आएगा वो हमने देखा नहीं अभी भविष्य को, वो भी हमारे ही हाथ में होता है। और जो निकल चुका है वो भी हमने ही किया है, किसी और ने नहीं किया है। हम पीछे जाकर के उसमें सुधार नहीं कर सकते, ये तो हम भी मानते हैं। कोई भी व्यक्ति अपने पास्ट में जाकर के उसे रेक्टिफाई नहीं कर सकता। हाँ, लेकिन पास्ट को देख करके, पास्ट को सोच करके वर्तमान को वो व्यवस्थित अवश्य बना सकता है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं भगवान नेमिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, सुस दिगंबर जैन मंदिर समिति, अंतर्गत जैन संघ पुणे, जेएसपी, ज्ञानोदय जैन सोसाइटी के सामने भगवान नेमिनाथ चौक, सुसगांव, पुणे।